हलो स्टुएंट्स एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं बैंकपुर में दोस्तों इस समय काफी सारी बात ही चल रही है SBI Junior Associate की Notification को लेकर के लेकर के कई सारे यूटुबर्स की बात करते हैं कई सारे बहुत अच्छे यूटुबर्स भी हैं कि आपका SBI Junior Associate का exam होया है या फिर कोई Notification नहीं आया है अगर हम Days count करते हैं तो approximately 30 दिन हमारे पास बचे हैं और exam होगा तो कहीं पर ये हम मान सकते हैं कि हो सकता है कि ये बात सही हो और Notification एक या दो दिन में देखने को मिल जाए क्योंकि अगर 21st of September को अगर हमारा Junior Associate का exam होता है तो अगर हमारे पास अगर Notification अभी नहीं है तो हम ये बात ज़रू मानते कि SBA ने हमेशा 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 चोकाया है कभी PO की विकेंसी को लेकर के तो हमेशा कभी Clarical की विकेंसी को लेकर के तो हम ये अंदाजा लगा सकते हैं एक या दो दिन के दर Notification आ जाना चाहिए SBA Junior Associate का और तब हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि 24st of September को हमारा Junior Associate का exam होगा लेकिन अभी हम certainty कुछ भी नहीं है कह नहीं सकते हैं जब तक officially नहीं आता है तब तक हम इसके बारे में कुछ भी और बात कर नहीं सकते हैं बट इससे पहले मैं ये जरूर कहना चाहूँगा कि जो आपके और दूसरे exam line-up है जैसे कि आपका IBPS, RRBPO का exam है then IBPS clerical का exam है आप अपनी focus बनाए रखें अपनी तयारी करते रहें अगर SBA junior associate का आपका notification आता भी है तो जो syllabus है वो लगबख से ही मैं आपका कुछ अलग नहीं है practice भी कुछ अलग नहीं कर रहे है आप PO level पर अपने आपो prepare कर रहे है तो आप prepare करते रहे है जैसे ही कोई notification आता है उसका कोई update आता है कोई भी उसका update आएगी हमारे पास तो हम आपके साथ से जरूर शेयर करेंगे तब तक आप बने रहे हैं हमारे साथ में किसी तरह के अगर आपके कोई भी query हो तो आप इस वीडियो के comment section में जरूर ड्रॉप करें I will definitely reply you Thank you, thank you very much